सो फाइनली गाईज आज इंडिया की मार्कित में इन्फिनिक्स ने अपने दो नए स्मार्टफोन ओफिसली लोंच किया है इन्फिनिक्स होटो नाइन और इन्फिनिक्स होटो नाइन पुरो स्मार्टफोन गईस दोनी स्मार्टफोन आपको 10,000 उपे से कम प्राइज में मिलते है जए इंफिनिक्स होट 9 स्मार्टफोन के प्राइज 8,499 पे रखे गई है होट 9 पोरी स्मार्टफोन के प्राइज 9,400 निन्यानमोर पे रखे गई है लेकिन आजके इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Infinix Hot9 Pro Smartphone के बारे में बताऊंगा कि कुछ ऐसे रिजन जिससे भी इस mobile phone को बेई चाक हो कर सकते हो और कुछ ऐसे रिजन बताऊंगा जिससा भी इस mobile phone को इगनोर करके किसी दूसरे smartphone के तरफ जा सकते हो अगर आप भी एक budget smartphone खरीदना चाते हैं यानि कि best budget smartphone खरीदना चाते हैं वो भी 10,000 उपे से comprise में तो ये वीडियो आपके लिए है तो बिनस्किप की वीडियो को लास तक जरूर देखे आप से रिक्वेस्ट करूँगा अगर आप हमें चैनल पन नहीं हो होट 9 Pro दोने स्मार्टफोन पर पंच ओल कट आउट देखने को मिलेगा एक बड़ी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी हालनकि कैस मोबाइल पून पर सिर्फ हमें HD Plus का रिजूलेशन देखने को मिलते है बट गैस मैं आपको ये भी बता दू कि 10,000 उफे से कम प्राइज में जदा दर स्मार्टफोन पर आप लोगों को HD Plus का रिजूलेशन देखने को मिलते है बहुत ही कम ऐसे स्मार्टफोन है जिस पर आपको Full HD Plus का रिजूलेशन देखने को मिलेगा अब अपने अगले फीचर्स की बात करें तो वो है मोबाइल फोन के कैमरी Infinix Hot 9 Pro स्मार्टफोन पर आपको 48 Megapixel के Quad Camera का सेट अप दिया गया यानि कि आपको 48 Megapixel का Primary Camera मिलेगा एक Low Light Sensor भी देखने को मिल जाएगा और Ultra Wide Angle Sensor भी मिलेगा Selfie Camera की बात की जाए तो Hot 9 Pro स्मार्टफोन पर हमें 8 Megapixel का Selfie Camera मिलते है Guys, on paper तो Infinix Hot 9 Pro स्मार्टफोन के कैमरे बढ़िया लग रही है Guys, अगर आपको Infinix Hot 9 Pro स्मार्टफोन की कैमरे टेस्ट, PUBG टेस्ट और Unboxing की वीडियो चाहिए तो अपना कीमति कमेंट मुझे जरूर दे अब बात करते हैं अगले फीचर्स की हो है Mobile Phone की बैटरी Guys, ये स्मार्टफोन 5000 mAh की Massive battery के साथ आता है जो आपको 2-5 दिन का battery backup बड़ी आसानी से दे देगी यानि कि 9,499 रुपे में आपको एक Massive battery देखने को मिलती है Next features की बात करें तो Mobile Phone पर आपको जाएगा जो एक अच्छी बात है अब बात करते हैं Mobile Phone के अगले फीचर्स की हो है Mobile Phone के RAM और इस्टोइज Guys, आपको पता होगा Infinix Hot 8 स्मार्टफोन पर भी आपको 4GB RAM प्लस 64GB Internet इस्टोइज मिलता था तो ऐसे ही आपको Infinix Hot 9 और Hot 9 Pro दोनी स्मार्टफोन पर Micro SD Card का Dedicated Solute के साथ-साथ 4GB RAM प्लस 64GB Internet इस्टोइज भी दिया जाता है Guys, ये स्मार्टफोन सिप A की वेरियंट में लॉंच किये गई है अब बात करते हैं Mobile Phone के कौन्स की उससे पहले मैं आपको बता दूगी जो भी स्मार्टफोन लॉंच किया जाता है उसके पास 100% कुछ न कुछ कौन्स जरूर होता है मतलब कुछ न कुछ बुराई जरूर होती है तो ऐसे में इस Mobile Phone पर हमें कोई जादा कुछ बुराई तो देखने को नहीं मिलती है सबसे बड़ी बुराई है Mobile Phone का प्रोसेस है जी हाँ इस Mobile Phone पर आपको कोई भी पारफुल SOC देखने को नहीं मिलते है वो ही दो साल पुरान SOC देखने को मिलता है जो है MediaTek Helio P22 मैं यह तो नहीं बोल रहे हूँ कि इस Mobile Phone से आप गेमिंग पर्फॉमेंस नहीं ले पाऊगी लेकिन पबजी जैसे हाई गेम खेलने में इस SOC पर आपसे दिक्कत हो सकती है जिहां आपको इतनी अच्छी गेमिंग पर्फॉमेंस इंफिनिक 69 पर देखने को नहीं मिलनी है मुझे लगते है कम से कम इस Mobile Phone पर Helio G70 के SOC देखने को मिलना चाहिए था क्योंकि इस प्रेज में नार्जो 10 इस स्मार्ट फोन पर आपको G70 के SOC दिया गया साथ में वो स्मार्ट फोन भी 5000 मिलियांपर की बैटरी के साथ एटलिस्ट इस Mobile Phone पर आपको Helio G70 के SOC देखने को मिलना चाहिए था अगले कौन्स की बात करें तो वो है Mobile Phone की Resolution यानि कि आपको इंफिनिक 69 Pro स्मार्ट फोन पर HD Plus का Resolution देखने को मिलेगा हालें कि HD Plus के Resolution का हम इगनोर कर सकते हैं क्योंकि आपको याद होगा कि 10,000 रुपी से कम प्रेज में बजट स्मार्ट फोन पर आपको जादा तर स्मार्ट फोन पर HD Plus का Resolution देखने को मिलते हैं मेरे इसाब से बहुत ही ऐसे कम स्मार्ट फोन है जिस पर आपको Full HD Plus का Resolution दिया गया है तो ऐसे में इस कॉंस को हम इगनोर कर सकते हैं बट गाइस सबसे बड़ा जो कॉंस मुझे लगए है वो है Mobile Phone का Processor कम से कम इस Mobile Phone पर आपको एक Powerful SOC देखने को मिलना चाहिए था क्योंकि आज के समय में जादे तर लोग PUBG जैसे High Game खेलना पसंद करते हैं तो एट लिस्ट कम से कम ये स्मार्ट फोन Helio G70 SOC के साथ लोंच किया जाना था बड़ नो डाउट गईज ये स्मार्ट फोन आपके लिए एक Best Choice हो सकते है हालनकि गईज इन कॉंस को आप Ignore भी कर सकते हो अगर आप करना चाहो वैसे ये स्मार्ट फोन आपके लिए Best Choice हो सकते है अगर आप Heavy PUBG जैसे गेम नहीं खेलते हो तो आप इस स्मार्ट फोन को बेईचा को कर सकते हो गईज मुझे अपना किमति कमेंट जरूर दे और मुझे बताएगी क्या मुझे स्मार्ट फोन के Unboxing करने चाहिए PUBG टेस्ट और Camera टेस्ट की वीडियो बनानी चाहिए PUBG टेस्ट की बनानी चाहिए